Hello everyone and a very warm welcome to SEEKHSHA. So दोस्तों, IBPS AFO का प्रीलिम्स का रिजल्ट अनाउंस हो चुका है टुडे। अभी थोड़ी देर पहले ही आईबीपीएस की वेबसाइट के ऊपर था, तो जिन्होंने अभी तक रिजल्ट नहीं देखा है प्लीज़ आईबीपीएस की वेबसाइट के ऊपर जाकर के रिजल्ट ज़रूर देखें अपना। एंड जो लोग रिजल्ट्स देख चुके हैं, जो सेलेक्ट हो चुके हैं, many many congratulations to them. जिनका नहीं हुआ है बेटा, हिम्मत नहीं हारनी है, सीख लेनी है कि क्या कमी रह गई थी, कहाँ पर कमी रह गई थी और उस कमी को कैसे दूर करना है ये समझना है और फिर और ज़्यादा मेहनत करनी है। ठीक है, एग्ज़ाम तो होता ही, इसको कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम ही इसीलिए बोलते हैं क्योंकि यहाँ पर हर कोई नहीं जीत सकता। जैसे क्रिकेट के अंदर ऐसा नहीं होगा ना कि दोनों टीमें जीत जाएं, ठीक है। पहले तो मैच ड्रॉ का प्रोविजन होता था वनडे वगैरह में, अब तो वो भी सुपर ओवर वगैरह करवा के रिजल्ट निकालते ही हैं। तो अल्टीमेटली कंपटीशन का तो मतलब ही है कि किसी ना किसी ने आगे जाना है और कोई रह जाएगा। रह जाएगा का मतलब ये नहीं है कि वो कमज़ोर है या वो नालायक है या उसको आता नहीं है, ठीक है। It is all about the day. तो प्रीलिम्स का रिजल्ट अपना देखें एंड अब आपका मेंस का एग्जाम है। अराउंड जो पीरियड आपके पास रहेगा that will be of 12 to 13 days, ठीक है। 30 और 31 जनवरी को आपका पेपर होना है, तो 12 से 13 दिन का आपके पास समय है। तो अक्सर मन में सवाल यही आता है कि अब हमें क्या अप्रोच फॉलो करनी है, जिन बच्चों का एग्जाम क्लियर हुआ है उनको क्या अप्रोच फॉलो करनी है। तो मैं यहाँ पर दो चीज़ें डिस्कस करूंगा। एक तो जो चीज़ें आपको करनी है, थिंग्स टू do, and दूसरी चीज़ मैं डिस्कस करूंगा थिंग्स टू अवॉइड, कि क्या-क्या चीज़ें आपको अवॉइड करनी है। तो सबसे पहले वो चीज़ें डिस्कस करते हैं जो आपको अब ज़रूर फॉलो करनी है if you are giving mains this year. सबसे पहली चीज़ क्या है कि जो भी नोट्स आपने बनाए हैं, चाहे वो आपके हैंड रिटन नोट्स हैं या आपके कोई प्रिंटेड नोट्स थे किसी इंस्टीट्यूट के या किसी प्लेटफॉर्म के जहां से आपने तैयारी की है, वो नोट्स हैं, वो आपने अंडरलाइन किए हुए हैं, आपने खुद से सेल्फ रिटन नोट्स नहीं है, अंडरलाइंड नोट्स हैं, इसको सबसे पहले रिवाइज करना है। ये आपकी सबसे पहले प्राइमरी कंसर्न होना चाहिए, ठीक है। ये सबसे पहली चीज करनी है। अक्सर हम लोग क्या करते हैं कि हमने जो चीज पढ़ी हुई है, जो हमने अपने नोट्स बनाए हुए हैं, जो हमने अपनी अंडरलाइनिंग की हुई है, हम उसको तो पेपर से पहले देख करके ही नहीं जाते, ठीक है। वो सबसे बड़ी गलती होती है हमारी, क्योंकि ये वो चीजें होती हैं जो हमने ऑलरेडी पढ़ी हुई होती हैं और इनको हम फटाफट से खत्म कर सकते हैं। बात यहाँ पर सिर्फ ये नहीं है कि ये जल्दी खत्म हो जाएगा इसीलिए हमको ये करना है, बात ये है कि ये जल्दी खत्म हो जाएगा और हमारा जो ऑलरेडी एक डन चीज है उसके ऊपर टिक मार्क लग जाएगा कि ये हमारा हो गया। और जब हमने नोट्स बनाए हैं या अंडरलाइन किया है तो ऐसा नहीं है कि उसमें हमने बिल्कुल तैयारी नहीं की हुई, उसमें हमने बहुत अच्छे से तैयारी करी थी और अब हमें उन नोट्स को पढ़ना है। बहुत से बच्चे, बहुत से सीरियस बच्चे ये बहुत बड़ी एक गलती करते हैं कि वो अपने नोट्स और अपने अंडरलाइन किए हुए मटेरियल के ऊपर ध्यान ही नहीं देते, ठीक है। तो वो चीज एक आपने ध्यान में रखनी है। दूसरी चीज, अब आपने don't cry for the wasted days.
अब कई बच्चे ऐसे होंगे जिन्होंने प्रीलिम्स के बाद बहुत सारे दिन वेस्ट कर दिए हैं, होगा नहीं होगा ये सोच करके उन्होंने वेस्ट कर दिए हैं, तो वो अब रोएंगे कि यार हो ये क्या हो गया, ये क्या हो गया। तो अभी ये क्या हो गया, ये क्या हो गया करने वाला समय नहीं है। अब इस सम, इस समय को भी निकाल दोगे तुम तो अल्टीमेटली फिर तुम्हारे हाथ में बचेगा क्या? जो हो गया वो हो गया। अब फॉलो करो सिर्फ और सिर्फ इन तेरह दिन में अपने आप को पूरे तरीके से झोंक दो, जो पिछली गलती हो गई वो हो गई, उसके ऊपर ध्यान नहीं देना। तीसरा, current affairs की जब बात आती है ना तो बच्चे इस टाइम पर बहुत ज्यादा कंफ्यूज हो जाते हैं कि यार हम current affairs कैसे करें। कई बच्चे क्या करेंगे, वो पीआईबी को खोल करके पढ़ना शुरू कर देंगे। ये एक गलत स्ट्रैटेजी है। अब आपके पास उतना टाइम नहीं है कि आप पीआईबी को खुद से खोल करके पढ़ के कर लोगे। कितना पीआईबी खोल लोगे, आपका सारा टाइम इसमें चला जाएगा, तब भी पीआईबी आप कवर नहीं कर सकते। कुछ बच्चे और शाने बनेंगे, वो कहेंगे अब हम ना सारी कुरुक्षेत्रा मैगजीन पढ़ लेंगे अगले एक डेढ़ दस बारह दिन में। क्या ये पॉसिबल है? ये ह्यूमन कैपेसिटी के बाहर है, ठीक है। और अगर आप किसी भी तरह दिन रात लगाकर कुरुक्षेत्रा मैगजीन छह आठ महीने के पीछे की पढ़ भी लोगे, उसका फायदा कोई होने वाला है नहीं, आपकी बाकी सारी की सारी रिवीजन रह जाएगी। Current affairs के अंदर आपको क्या करनी है, एक बहुत सिलेक्टिव अप्रोच लेकर के चलनी है। बहुत सिलेक्टेड current affairs आपको पढ़ने हैं, एग्रीकल्चर स्पेसिफिक current affairs आपको पढ़ने हैं। जिस सोर्स से आप अभी तक current affairs पढ़ रहे थे उस सोर्स को फॉलो करो, ठीक है। मैं आपको यहाँ पर रिकमेंड करूंगा, current affairs हो चाहे स्टैटिक हो, जो भी एग्रीकल्चर से रिलेटेड प्लेलिस्ट SEEKHSHA के चैनल के ऊपर बनी हुई है यूट्यूब के ऊपर, वो जरूर फॉलो करो। मैं इसीलिए नहीं कह रहा कि मेरी वीडियोस के व्यूज बढ़ेंगे, वो आप एक बार एक आधी वीडियो देख लो, अगर आपको लगता है कि वो आपके काम की है तो ठीक है, नहीं तो उनको भी मत देखना। टाइम वेस्ट करने का बिल्कुल भी टाइम नहीं है। SEEKHSHA के ऊपर जितनी भी मैंने वीडियोस डाली हुई हैं वो सारी शॉर्ट वीडियोस हैं, दस पंद्रह बीस मिनट से ऊपर की कोई वीडियो नहीं है, छोटी-छोटी वीडियोस हैं, आप फटाफट से उनको खत्म कर सकते हो। थर्टी फोर current affairs की वीडियोस डली हुई हैं ऑलरेडी, वो थर्टी फोर की थर्टी फोर आपके लिए इंपॉर्टेंट है। पेपर से पहले पहले सत्ताईस अट्ठाईस जनवरी तक इसको फिफ्टी प्लस कर दूंगा current affairs की वीडियोस को, और वो सारे के सारे current affairs आपके लिए इंपॉर्टेंट है, पूरी प्लेलिस्ट बनी हुई है। स्टैटिक एग्रीकल्चर के एमसीक्यूज कंटिन्यूअसली डाल रहा हूं, वो देखो। Previous Year Questions के जितने इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज हो सकेंगे उतने डालूंगा, वो देखते रहना, ठीक है। चौथी चीज यहां पर क्या करनी है, जो मैंने Previous Year Questions वाली बोली है, जितने ज्यादा पीवाईक्यूज देख सकते हो उतने ज्यादा पीवाईक्यूज रिवाइज कर लो। चाहे मेरी वीडियो से रिवाइज करो, चाहे किसी की भी वीडियो से रिवाइज करो, चाहे इंटरनेट पे से क्वेश्चन ढूंढ करके निकालो, जैसे मर्जी उन Previous Year Questions को रिवाइज कर लो।
एक तो Previous Year Questions में ibps afo में रिवीजन होता, रिपीटिशन होती है, ठीक है। दूसरा, जब Previous Year Questions करोगे ना, उसी के इन एंड अराउंड नॉलेज उन्होंने पूछी हुई होती है, तो Previous Year Questions को क्विक रिवीजन आपको करनी है। हाँ, बहुत ज्यादा डिटेल्ड नॉलेज में P-, PYQ के मत जाना, लेकिन एक क्विक ओवरव्यू, एक quick revision Previous Year Questions की कर लो, पिछले सात आठ साल के Previous Year Questions की, बहुत बढ़िया आपके लिए हो जाएगा, बहुत बढ़िया तरीके से रिवीजन आपके लिए हो जाएगी। पांचवी चीज आपको करनी है, practice as many MCQs as possible. जितने एमसीक्यूज प्रैक्टिस कर सकते हो, यहां पर मैं आपको क्या कह रहा हूं, प्रैक्टिस करने को कह रहा हूं। यहां पर मैं आपको ये नहीं कह रहा कि सिर्फ एमसीक्यूज को रीड करो, खच्चरों की तरह रीड नहीं करने हैं सिर्फ, पहले उन एमसीक्यूज को सॉल्व करना है, पहले क्वेश्चन को देखना है बिना उसके आंसर के, उसका आंसर देखना है, देना है, उसके बाद देखना है कि आंसर ठीक हुआ है या गलत हुआ है, ठीक है। जितने ज्यादा हो सके उतने ज्यादा एमसीक्यूज को प्रैक्टिस करो, किसी भी सोर्स से प्रैक्टिस कर लो। मैं ये नहीं कह रहा कि मेरा एमसीक्यू कोर्स ले लो नॉन वीडियो, बहुत सारे बच्चे यहाँ पर खड़े हो जाएंगे कि सर अपना नॉन वीडियो एमसीक्यू कोर्स बेचने आए, मत लो। लेकिन जहां से भी एमसीक्यू प्रैक्टिस कर रहे हो वो एमसीक्यू पहले खुद सॉल्व करो, उसके बाद उसका आंसर देखो, देखो सही हुआ है या गलत हुआ है, क्या गलती हुई है, उसकी एक्सप्लेनेशन देखो। इस तरीके से एमसीक्यू प्रैक्टिस करने हैं। अगर उसको किताब की तरह सिर्फ रीड करोगे, एमसीक्यू आ गया, उसके बाद उसको दे, देखा नहीं कि क्या आंसर है क्या नहीं है, कुछ पता नहीं है, सीधा बस आंसर पढ़ लिया चलो, वो कोई फायदा नहीं है। एमसीक्यू को प्रैक्टिस करना है, जितना ज्यादा हो सके प्रैक्टिस करना है। छठी चीज, अगर आप किसी मेंटर को फॉलो कर रहे थे अभी तक, किसी टीचर को फॉलो कर रहे थे, किसी से एडवाइस ले रहे थे, तो उससे कनेक्टेड रहना है, ठीक है। मेंटर से कनेक्टेड रहना है, मेंटर से पूछते रहना है कि हाँ सर ये कैसे करना है, हाँ मैम ये कैसे करना है, यहाँ पर फंस रहे हैं, जहाँ पर फंस रहे हो वहां पर उनसे सल्यू-, अ, लेना है। हो सकता है कई बार मेंटर आपसे दुखी हो जाए, कई बार आपको वो बोल देगा कि, अ, नहीं यार ये तो बात बात पे आ जाता है, आपका एक फोन ना उठाए। तो ऐसा भी नहीं है कि उसको तंग करना है, लेकिन ऐसा भी नहीं है कि ईगो पे लेकर के बैठ जाओ। कई बच्चे ईगो पे लेकर बैठ जाते हैं, मेरा फोन नहीं उठाया अब मैं इस टीचर को फोन नहीं करूंगा, मेरे मैसेज का रिप्लाई नहीं किया अब मैं इस टीचर को मैसेज नहीं करूंगा। बेटा तुमको उनकी जरूरत है, और टीचर तुम्हारे पास एक टीचर है, ठीक है, लेकिन उस टीचर के पास बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जो उसको देखने हैं, ठीक है। तो कभी भी ये मत सोचो कि वो तुम्हें इग्नोर कर रहा है, उसकी भी मजबूरी समझो और अपना ईगो मत लेकर के आओ। सबसे बड़ी बात, तुम्हें जरूरत है टीचर की, ठीक है। तो अपने मेंटर के साथ टच के अंदर रहें। सातवीं चीज जो मैं आपको यहाँ पर रिकमेंड करना चाहूंगा, जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, अब जितने भी आपके दिन बचे हैं, all your days must be well planned. Randomly मत चलो।
रैंडमली मत चलो कि कभी कुछ उठा लिया, कभी कुछ उठा लिया, कभी कुछ उठा लिया, नहीं भैया, ठीक है, आपको प्लान करना पड़ेगा। अब जैसे अगर आज 17 जनवरी है तो 18 जनवरी का आपका शाम को प्लान तैयार हो जाना चाहिए, 17 जनवरी की शाम को, कि 18 जनवरी को सुबह मेरे को उठ के ये करना है, उसके बाद मेरे को ये करना है, इतना टाइम मेरे को अपने नोट्स में से रिवाइज करना है, इतना टाइम मेरे को वीडियोस देखनी है, इतना टाइम मेरे को एमसीक्यूज प्रैक्टिस करने हैं, इतना टाइम मेरे को पीवाईक्यूज देखने हैं, इतना टाइम मेरे को ये टॉपिक पढ़ना है। जब तक ये प्लानिंग नहीं होगी ना तब तक काम नहीं बनेगा। डे को तो आपको प्लान करना पड़ेगा, तभी आप अच्छे से रिवीजन कर पाओगे, तभी अच्छे से पढ़ पाओगे, नहीं तो ना बच्चा बिचल जाता है, कभी कोई टॉपिक उठा लिया, कभी कुछ उठा लिया, कभी कुछ करने लग गया, कभी वीडियो देखने लग गया, कभी कुछ तो कभी कुछ, वो सब नहीं करना है, ठीक है। जितना हो सके अपने दिन को अच्छे से प्लान करो। तो ये कुछ चीजें हैं जो आपको सबसे ज्यादा प्राइमरली करनी है। कुछ चीजें जो आपको नहीं करनी है, that is things to avoid, जो आपको अवॉइड करना है। तो अवॉइड आपको क्या क्या करना है? सबसे पहले तो अगर कोई कंप्लीटली नया टॉपिक है, अब किसी ने फॉर एग्जाम्पल, मैं यहां पर एग्जाम्पल लेकर के चलता हूं कि एनिमल हस्बेंड्री किया ही नहीं हुआ, छुआ ही नहीं, और अब वो यहां पर शेर बन जाए या शेर नहीं बन जाए कि मैं तो एनिमल हस्बेंड्री करना है, तो वो बेवकूफी है और कोई फायदा नहीं है उसका। एनिमल हस्बेंड्री जब आपने अभी तक नहीं किया या आपसे अगर अभी तक नहीं हुआ, तो अब आप 12 दिन में एनिमल हस्बेंड्री में क्या उखाड़ लोगे? और अगर उखाड़ भी लोगे तो अल्टीमेटली फायदा क्या होगा? अगर आप जनरल एग्रीकल्चर पोस्ट के लिए जा रहे हो IBPS AFO में, तो अब फायदा क्या होगा अल्टीमेटली? ठीक है, एनिमल हस्बेंड्री में से 5 क्वेश्चन भी अगर आ गए तो उन 5 क्वेश्चंस को क्रैक करके क्या कर लोगे? उन 5 के चक्कर में आपने बाकी के क्वेश्चंस तो खराब कर दिए ना आपने। तो कंप्लीटली न्यू टॉपिक को पिकअप नहीं करना। हाँ, अगर आप कोई छोटे-छोटे नए टॉपिक पकड़ना चाहते हो तो वो पकड़ सकते हो कि आपको लगता है कि हाँ यार ये छोटा सा एक टॉपिक है, इसमें से क्वेश्चन आते हैं, पक्का आते हैं, मैंने नहीं किया, मेरे 3 4 5 घंटे लगेंगे, मैं कर लेता हूँ या कर लेती हूँ, तो वो तो एक जायज बात है। आप पूरे का पूरा एक नया टॉपिक उठा करके बैठ जाओ तो उसका कोई फायदा नहीं है। सिलेक्टिव टॉपिक्स आप जरूर पिकअप कर सकते हैं, ठीक है। नई बुक्स, नए नोट्स, ये तो खाई होते हैं। एक प्रीलिम्स क्लियर होने के बच-, के बाद, बच्चे का रिजल्ट आने के बाद जब उसके पास 10-15 दिन बचते हैं ना, तो ये एक खाई होती है जिसमें बच्चा गिरता ही गिरता है, ठीक है। वो जोश में आके एकदम से हाँ हाँ ये वाली किताब ले आता हूँ, ये वाले नोट्स पढ़ लेता हूँ मैं। अब बेटा 12 दिन में कोई नोट्स नहीं पढ़े जाते, कोई जो पिछले नोट्स पढ़े थे, जो पिछली किताबें पढ़ी थी, उनमें अंडरलाइन कर करके उनको काला कर रखा है, पहले वो तो रिवाइज कर लो। अलग किताब में क्या कुछ और बन गया होगा क्या?
ऐसा तो नहीं है ना कि वीट के डिजीजेस आपने जो पहले बुक पढ़ रखी है या आपने पहले जो नोट्स बना रखे हैं उसमें कुछ अलग डिजीजेस गिवन थे और नई किताब ने कोई नई डिजीजेस इन्वेंट कर दी हैं, ऐसा तो हो नहीं सकता ना। वीट तो वीट ही रहेगा, वीट का साइंटिफिक नेम पुरानी में भी वही है, नई में भी वही है, नई वाली बदलने से रही। हो सकता है एक आधा पॉइंट नई किताब में कुछ और हो, हो सकता है, चांसेस हैं, वो भी जरूरी नहीं है। बस पता क्या होता है, हमारे ना दिमाग में धारणा बन जाती है, हम दूसरों की सुन करके कि हाँ फलाना बच्चा कह रहा था कि इस किताब में तो ये पॉइंट है, क्योंकि उसने तुम्हारे वाली किताब नहीं पढ़ी तो उसको लग रहा होगा कि हाँ भाई मेरी किताब में ही सबसे ज्यादा अच्छे पॉइंट्स हैं। तो नई किताबें और नए नोट्स नहीं पढ़ने हैं। इसके अंदर भी अगर आप कोई सिलेक्टेड टॉपिक आपको लगता है कि हाँ यार ये वाला टॉपिक जो है, ये एक छोटा सा टॉपिक इस किताब के अंदर से मैं पढ़ लेता हूँ, मेरा प्रिपेयर हो जाएगा, वो एक अलग चीज है। आप स्क्रैच से कोई पूरी किताब को पढ़ने बैठ जाओगे तो वो बेवकूफी है, उसका कोई फायदा नहीं है। हाइपर नहीं होना है बिल्कुल भी, और ये टाइम हाइपर होने का नहीं है, ठीक है। हाइपर नहीं होना है कि हाय मेरा तो ये नहीं हुआ, हाय मेरा तो वो नहीं हुआ, हाय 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 नहीं मचानी है, ठीक है। रिलैक्स होकर के पढ़ना है। जितना ज्यादा हाइपर होकर के पढ़ोगे उतना ज्यादा नुकसान ये क्या होगा, एक तो टाइम वेस्ट करोगे हाइपरनेस में, दूसरा जो चीज आती है वो भूलनी शुरू कर दोगे, ठीक है। चौथी चीज बच्चे क्या करते हैं, अब कई बच्चे प्रीलिम्स का रिजल्ट आने के बाद ना वीडियो कोर्सेज लेने लगेंगे नए नए मार्केट के अंदर जाकर के कि वीडियो कोर्स ले लेते हैं, है ना, या किसी का वीडियो कोर्स देख लेते हैं। बारह दिन में क्या वीडियो कोर्स देख लोगे, पहले तो तुम सोए रहे, अब वीडियो कोर्स देख करके क्या करोगे, अब कोई फायदा नहीं है वीडियो कोर्स देखने का। हाँ कोई अगेन सिलेक्टेड आपने कोर्स ऑलरेडी परचेज किया हुआ था, उसमें आपको लगता है कि यार ये वाला पर्टिकुलर टॉपिक में थोड़ी सी प्रॉब्लम हो रही है, उस टॉपिक की वीडियो जाकर के आपने देख ली, वो एक अलग चीज है। अब पूरे के पूरे कोर्स बच्चे देखने लग जाते हैं कि फलाने का कोर्स देख लेता हूं मैं, अब फिर तो आपके बारह दिन वो कोर्स देखने में ही निकल गए, आपने क्या पढ़ाई करो, वो कोर्स कोर्स देखने से चीजें याद नहीं होती ना पेपर क्लियर होता जब तक आपकी सेल्फ स्टडी ना हो। तो ये नहीं होना चाहिए कि भाई लेंदी कोर्सेज को अब देखना शुरू कर दो। लास्ट मिनट में स्ट्रैटेजी चेंजेस मत करें दूसरों की सुन करके। जो आप स्ट्रैटेजी फॉलो कर रहे थे, अब बारह दिन के अंदर स्ट्रैटेजी चेंज नहीं होती। उस किसी भी नई स्ट्रैटेजी को लेकर के आने के लिए और किसी भी नई स्ट्रैटेजी के ऊपर काम करने के लिए टाइम लगता है, तो बारह दिन वो पीरियड नहीं है। तो ये कुछ चीजें हैं जो आपको अवॉइड करनी है बेटा कंप्लीटली। अगर आप इन सब चीजों के चक्कर में पड़ गए तो आपका पेपर खराब हो जाएगा, ठीक है। और दूसरी चीज, ये चीजें आपको ध्यान में रखनी है, नोट्स और अंडरलाइन जो किया हुआ सामान है पहले उसको रिवाइज करना है, रोना धोना नहीं है, डेज वेस्ट नहीं करने हैं, करंट अफेयर सेलेक्टिव पढ़ने हैं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जितने ज्यादा हो सके करने हैं, प्रैक्टिस करने हैं, एमसीक्यूज जितने ज्यादा हो सके, मेंटर के साथ कनेक्टेड रहना है और दिन को वेल प्लान्ड रखना है बेटा। ये अगर आप चीजें करोगे, मेरी गारंटी है कि आप पेपर में बढ़िया परफॉर्म करके आओगे।
और अब ये एमसीक्यू कोर्स है, इसके अंदर रेगुलरली एमसीक्यूज डाल रहा हूँ और जब तक पेपर नहीं होता तब तक एमसीक्यूज आपके डलते रहेंगे कंटिन्यूअसली इसके अंदर। अगर किसी ने ये एमसीक्यू कोर्स नहीं खरीदा है, अभी भी टाइम है, इसको खरीद लो, ठीक है। ये सिर्फ बेचने के लिए नहीं कह रहा, प्रैक्टिस के लिए सबसे बढ़िया सोर्स है, क्योंकि क्विज के फॉर्म में मैंने यहाँ पर आपको ये क्वेश्चंस दिए हुए हैं, तीस तीस क्वेश्चन के क्विज बनाए हुए हैं, तो आपकी प्रैक्टिस भी हो जाएगी पहले, उसके बाद फिर आप इसके डिटेल्ड सोल्यूशन भी देख सकते हो। अगर किसी को ये तीन सौ रुपये देने में प्रॉब्लम है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है कोर्स का, फिफ्टी परसेंट कोड आप यूज करोगे हैप्पी फिफ्टी, तीन सौ में पड़ेगा। अगर तीन सौ रुपये भी देने में किसी को प्रॉब्लम है, फाइनेंशियल दिक्कत है, कोई भी इशू है, कोई भी परेशानी है, लेकिन आपने आईबीपीएस प्रीलिम्स क्लियर कर लिया है, तो आपने अपनी मार्कशीट के साथ ना, आपने अपनी मार्कशीट के साथ मेरे को टेलीग्राम पे पर्सनली मैसेज कर दो, मेरे को मेल कर दो, मेरे को Whatsapp कर दो, ठीक है। Whatsapp करोगे तो जल्दी सोल्यूशन निकल जाएगा, ठीक है। आपने अपनी मार्कशीट के साथ कर देना है, मेरे को बता दो कि सर मेरे को ये प्रॉब्लम है, मैं तीन सौ रुपये नहीं पे कर सकता या कर सकती, मैं उसका भी सोल्यूशन निकाल लूंगा। Whatsapp के लिए नंबर दोस्तों ये है, मेल ये है, और टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहां पर भी आप बात कर सकते हो, ठीक है। तो जिसको दिक्कत है, अभी आप सिर्फ पढ़ाई करो, पैसे हम बाद में देख लेंगे। अगर आपकी नौकरी लग गई तो आपसे तीन सौ के तीन हजार ले लूंगा, मांग करके ले लूंगा अपना हक समझ के, लेकिन पैसों के चक्कर में कोर्स अवॉइड नहीं करना, ठीक है। चलिए तो ठीक है गाइस, ऑल द बेस्ट. और अब बारह तेरह दिन अपने आप को इसके अंदर पूरे तरीके से झोंक दो, एंड ऑल द बेस्ट.